बिहार में इंटरमीडिएट परीक्षा का रिजल्ट जारी हो गया है। राज्य के शिक्षा मंत्री विजय चौधरी ने तीनों संकायों का रिजल्ट जारी किया। इस बार 80 फीसदी छात्र परीक्षा पास कर गए हैं। एक बार फिर बेटियों ने बाजी मारी है, लड़कों से ज़्यादा लड़कियों ने परीक्षा में सफलता हासिल की है। इंटरमीडिएट आर्ट्स में गोपालगंज के संगमराज टॉपर रहे हैं तो कटिहार की श्रेया सेकंड टॉपर और मधेपुरा की रितिका तीसरे स्थान पर रही है। उधर साइंस में नवादा के सौरभ कुमार टॉपर हैं तो औरंगाबाद के अर्जुन कुमार सेकंड टॉपर और पूर्वी चंपारण के राज रंजन तीसरे स्थान पर हैं। कॉमर्स में पटना के अंकित कुमार टॉपर घोषित हुए हैं तो नवादा के विनीत सिन्हा दूसरे और पटना के ही पीयूष कुमार तीसरे स्थान पर रहे हैं। बताते चलें कि इस बार इंटरमीडिएट की परीक्षा में तेरह लाख पच्चीस हजार सात सौ उनचास परीक्षार्थी शामिल हुए। इंटरमीडिएट परीक्षा में अस्सी दशमलव एक पाँच फीसदी परीक्षार्थियों ने सफलता हासिल की है। वहीं आर्ट्स में उन्यासी दशमलव पाँच तीन प्रतिशत छात्र पास हुए हैं। खास बात है कि परीक्षा के महज 29 दिन के भीतर ही बोर्ड ने रिजल्ट जारी करके रिकॉर्ड बना दिया है। गौरतलब है कि इंटरमीडिएट परीक्षा 2022 में साइंस में कुल पाँच लाख सड़सठ हजार चार सौ तिहत्तर परीक्षार्थी शामिल हुए, जिसमें तीन लाख अस्सी हजार पैंसठ छात्र और एक लाख सत्तासी हजार चार सौ आठ छात्राओं ने परीक्षा में हिस्सा लिया था। एक बार फिर आपको बता दें कि परीक्षा में जो छात्र टॉपर हुए हैं, तीनों संकायों में अलग-अलग छात्रों के नाम एक बार फिर हम आपको बताएं। साइंस में सौरभ कुमार नवादा के हैं जो टॉपर हैं, अर्जुन कुमार औरंगाबाद के हैं, ये सेकंड टॉपर हैं, और राजरंजन साइंस में पूर्वी चंपारण के हैं, ये थर्ड टॉपर हैं। उसी तरह से आर्ट्स में संगम राज गोपालगंज के जो टॉपर हैं, श्रेया कुमारी कटिहार की हैं जो सेकंड टॉपर हैं, और रितिका रत्ना ये मधेपुरा की हैं, ये थर्ड टॉपर हैं। कॉमर्स में अंकित कुमार गुप्ता ये टॉपर हैं जो पटना के हैं, विनीत सिन्हा नवादा के हैं जो सेकंड टॉपर हैं, और पीयूष कुमार जो पटना के ही हैं, ये थर्ड टॉपर हैं। इस बार कॉमर्स के छात्रों की बल्ले बल्ले है। कॉमर्स के छात्र नब्बे फीसदी से ज़्यादा छात्र कॉमर्स में पास हुए हैं। Vimarsh News, पटना।